शिशान सिंग राजबूत के हाथसे वाले दिन उनके फ्लैट पर पांच लोग मौजू थे शिशान के हाथसे के बाद सभी लोग खबरों में आए उनके को नीरत से लेकर हाउस मिनीचर सैमिल मिरादा तर सभी से बियाई की रोदार पर हैं लेकिन इस पीच हाउस्टाफ सदस्दस से केशव मीडिया के सामने आने से बच रहे हैं अब जानकारी के मताबिक आपको बता दे कि केशव एक एक्टरिस की मुंबई निवास पर उनके खर पर काम कर रहा है सारा के खर के गार ने पूच्टी की है कि केशव एक्टरिस सारा लिखान की यहां काम करता है जब यहां पर केशव से कॉन्टेक करने की कोशिश की गई तो वो कहता है कि छोड़ दो मुझे अब मेरे लिए माम लाग ख़त्म हो गया है ख़बरो की माने ही तो नीरज के चाचा ने बताया था कि केशव सारा लिखान की घर काम करता है वो खाना भी बना लेता है तो जब मैडम ने उसे बुलाया तो वो चला गया दो दिन पहले ही वो गोवा से मुंबई आया है बता दे कि नीरज शिशान सिंग राजपूत का कुख था ख़बरों की माने तो फिर से केशव और नीरज को पूस्ताज के ले बुला सकती है इससे पहले नीरज शिश ने इक इंटर्वियू में बताया था कि 14 जून को केशव ने शांसिंग से ब्रेकफास के लिए पूछा था तो उन्होंने कहा था कि नारिल पानी और जूस और बनाना लेंगे बाद मिश्राम ने नारिल पानी और जूस लिया और कहा कि केला बात केशव ने ही आखरी बाद स्षांसिंग से बात की थी 26 सितंबर को एंसीवी ने सारा लिखान से द्रॉक्स मामले पर पूछताच की थी सुरान सारा लिखान ने कहा था कि शांसिंग राजपूर पहले से ही ड्रॉक्स लेता था साथ ही ये भी कहा कि शांत वैनिटी वैन में यह नहीं ड्रॉक्स लेता था और सिगरेट भी पीता था नेक्स मैं लाइट शरचनिकरे पाऊँ